हेलो फ्रेंड स्वागत हैं आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल में तो आज हम बहुत सुन्दर डिजाइन ले के आँ हैं उसको आप लोग बनाईए और देखिए तो चलिए अब सुरू करते हैं इसके वादन देखिए यहां एक दो तीन फंदो में हमें पहले बनाना इसलिए पहले हम पीछे से सलाई डाल कर ये दोनों फंदे को classify फोरा विजिए उसको आसे सालाई में दे लिए अब इसको पहले हम बनाएंगे दो फंद्र पीछे वालई एक और ये दो बन गया अब इस फंद्र जो खीचे हैं इसको फ़ुअ सीधा करके इसको ऐसे बना देंगेर और बनाद初 को ऐसे पंदै प्रक्ट के उताबना है चोटी सुंदर बनेगे ऐसे पलट लिए अब इसी तरह से एक डोग तीन एक यह तीन फंदे को हम पहले ऐसे बनाएंगे एक अब इस फंदे को हम को बना लेना है अब इधार तीन उल्टा और एक सीधा अब इधार हमको नहीं डालना है इसको हमें ऐसे प्लेन बनाना एक दो और तीन और इसको चोटी एक बीच में इसको ऐसे घुमाक उतार लेंगे हम फिर तीन उल्टा है दो तीन उल्टा है अब इधार हमको बनाना दियाए देखिए तीन छे एक साथ फंदे का है यह बीच में चोटी जाएगी और किनारी किनारी और फंदा खीच के बना लिए जाएगा अब इस फंदे को हमको खीच के बनाना है तो पहले हम क्या करेंगे पीछे से दोनों फंदे को उतार लेंगे सलाई पर ऐसे उतार लेंगे अब इसको खीच के पहले इसको चाहा देंगे अब तब इसको ऐसे ऐसे बनाएंगे पहला फंदा है यह अब यह दूसरा फंदा है आप ये तीसरा फंड़ इस ये बना ले अब इस चोटी को थोड़ा ऐसे घुमा देंगे अब इधर से तीन फंड़ा है एक दो छोड़ तीसरे फंदे को पहले हम सलाई में ऐसे खीच लेंगे, खीच के पहले इसको बुन लेंगे, अब ये दो फंदे को बनाए जाएगा, अब ये बन के त्यादी, दो लाइन डिजाइन बन जाए, एक और एक दो, अब यहां तीन उल्टा और एक चोटी है, एक, दो, तीन उल्ट है, और एक चोटी है, इसको ऐसे घुमा लेंगे, तो ऐसे चोटी उल्ट जाएगे, सुंदर आएगा, अब यहां पर हम, यहां उल्टा है, एक उल्टा, दो उल्टा, और तीन उल्टा, आएक सिलाई वाला, चार उल्टा होगे, अब उल्टी तरह से बता रहे हैं, अब दे इस तरह से उल्टी करफ से, सीधे पर सीधा, और उल्टे पर उल्टा बुनना है, यह देखे, यह दो, एक तीन, एक चार, और एक हमको, जो चोटी है, उसको उल्टा बनाना है, यह उल्टा बन गया, और एक, दो, और तीन, अब इधार उल्टा बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, सात पंदा कम्प्लीट हो गया, अब इसको सीधा बनाना है, एक, दो, तीन, और एक उल्टा है, चोटी वाला, चार, और पांच, छे, सात, सात पंदा कम्प्लीट हो गया, अब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और ये सात पंदा है, और एक सीधा बनाना हो गया, अब ये दो लाइन डिजाइन कम्प्लीट हो गया, इसी तरह से हम बनाते चले जाएंगे, जब ये पांच लाइन बन जाएगा, एक, दो, ऐसे करके खीच के, हम पांच बना देंगे, तब उसके ब बंद करके और इस पर हम डालना सुरू करेंगे, इसी तरह से पूरे, अब यहाँ, अब इस डिजाइन पूरा हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब हमें यहाँ उल्टा बना रहा है, अब एक, दो, उल्टा, एक, यहाँ दिखिए, उल्टा बन गया, तीन, उल्टा बन गया, अब इस फंदे को ऐसे घुमा के चोटी को उतार लिया जाएगा, अब फिर यहाँ भी तीन उल्टा बनेगा, एक, दो, एक, तीन, तीन, उल्टा बन गया, अब यहाँ उनको डिजाइन बना रहा है, अब यह उल्टे पर डिजाइन बनेगा, अब यह दो फंदे क तो पीछे से सलाई डालके ऐसे निकाल दिया जाएगा और इसको ऐसे उठा लिया गया अब इसको इस पर चछा देंगे अब यहां सीधा बना देंगे अब यह डिजाइन अब यहां पड़ेगा डिजाइन तक इस उल्टे पड़ रहा है अब इस चोटी को ऐसे घुमाके उठा लिए अब देखे तीन उल्टा है इस उल्टे को खीच कर और ऐसे इसको बना लेंगे एक सीधा बन गया अब दूसरा सीधा बन गया अब ये तीसरा सीधा बन गया अब देखे डिजाइन यहां पड़ेगा इस उल्टे पर पड़ रहा ह नहीं डालना है, इसको उल्ठा करना है, अब एक उल्ठा, दो उल्ठा, और प्वाथ इस चोटी को ऐसे घुमा के ती ले देगे, फंदा पीछे रहएगा, अब फंदा आगे करके ulative मे glow दर 5 n salary, pension, unionary, सब्सक्राइब काई फिर इसको अगे करें देखेए 3 फंदा हैं 2 फंदे में सलाई पीछे से ठाला जाएगा ईसको और यसी उतार लिए है और इसको उतार के इसको चहाँ दिए अब इस फंदे को आगे कर देंगे अब इसको सीधा बनाना है एक, डो, और यह तीन, और यह चोटी को ऐसे तार लिये हैं, अब फिर इधर वाले को भी तीन भंदे में ऐसे बनाना है, कि इसको आगे कर लिये, आगे करके ऐसे बना लिये, फिर इसको उसी तरह से बनाना है, यह देखके बन गया, इसको देखके डिजीन बन गया, और यह ब शुनिटा जाएगा अगे हैं, और यह लाश्ट वाला फंदा ऐसे सीधा बनानाह एं अब देखिये, फिर पोर आगे, बादे रहा हैं, एक उल्टा, दो उल्टा हो गया, ये तीन उल्टा हो गया, ये शार उल्टा, अब ये पांच माला फंगा जो हमारा है, ये भी उल्टा हो गया, अब यहां सीधा बनाना है, अब ये एक सीधा, दो सीधा, तीन सीधा और चोथा फंगा ये उल्टा कर देंगे, ये चोटी जा रहे हैं, ये, और यहां से अब ये सीधा है, तीन सीधा रहेगा, एक, दो और तीन सीधा, फिर उल्टा, एक उल्टा, दो उल्टा, तीन उल्टा, अब चोटी आले पंगे को भी उल्टा ही बना लेंगे, ये, इसी तरह से पूरा बुनाई करते हुए, पूरे स्वेटर में डालेंगे, क्योंकि पूरे स्वेटर पड़ता तो बहुत ही अच्छा लगता है, भरा भरा सा स्वेटर लगता है, अब ये उल्टा है, अब यहां सीधा है, एक, दो, तीन, चोटी अब ये सीधे तरह देखे, अब डियाइन पड़ गया है, अब इसको जो है, यहां पांच लाइन बनाए है, एक, दो, तीन, चार, पांच, इसी तरह से पांच बार इस पे भी अब बना ला है, इसी तरीके से पांच बार बनेगा, मेरा यह डियाइन बनकर कंपलीट हो गया, और आप लोग इसे हाफ सोटर में, या फूल सोटर में, कहीं भी आप इसको डालिए, और यह बहुत ही सुन्दर डियाइन लगता है, और इसे अगर आपको पसंद आए, तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सकाइब करिए, और कमेंट करना न भूलिए, अब इसी तरह से यह अब यह डिजाइन इस पर पड़ेगी, यह यह डाले हैं, फिर यह डाले हैं, अब इसके ऊपर यह तैयार हो गया है, पांच पांच बार बनाना, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ब झाल